नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel chikitshatatwavigyan में। दोस्तों जानिए तुलसी हमारे लिए कितनी लाभकारी है और कितनी गुणकारी है। शरीर में किसी भी चीज़ की अधिकता सेहत के लिए हानिकारक होती है। आजकल हर वर्ग के लोग सबसे ज़्यादा जिस बीमारी से ग्रसित हो रहे हैं वो यूरिक एसिड है। यूरिक एसिड एक केमिकल है जो शरीर में तब बनता है जब प्यूरिन नाम का तत्व ब्रेक डाउन हो जाता है। समय रहते ही अगर शरीर में यूरिक एसिड की मात्रा को नियंत्रित नहीं किया गया तो ये आपके लिए और मुसीबत का कारण बन सकती है। यूरिक एसिड को कंट्रोल करने के लिए आप दवाइयों के अलावा घरेलू नुस्खे भी आपकी इस समस्या को नियंत्रित कर सकते हैं। ये घरेलू नुस्खा तुलसी के पत्तों का है। जानें तुलसी के पत्ते किस तरह से यूरिक एसिड को कंट्रोल करने में कारगर है। साथ ही यह भी जानें कि इसका सेवन किस तरह से करना आपके लिए अत्यंत लाभकारी होगा। तुलसी कई औषधीय गुणों से भरपूर होती है। इसमें अल्सोलिक एसिड, यूजेनॉल और एंटीऑक्सीडेंट प्रचुर मात्रा में मौजूद होता है। ये सभी यूरिक एसिड के स्तर को शरीर में कम करने में बहुत असरदार है। दोस्तों तुलसी के पत्ते को अपने डाइट में शामिल करें। जानिए कैसे कर सकते हैं। अगर आप यूरिक एसिड को कंट्रोल करना चाहते हैं तो तुलसी के पत्ते इसमें बहुत कारगर हैं। इसके लिए बस आपको इसका सही तरीके से सेवन करना होगा। आप पाँच से छः तुलसी के पत्तों को लें, इन पत्तों को पानी से अच्छे से धोएं। इसके बाद इन्हें काली मिर्च और देसी घी के साथ मिलाकर खाएं। रोजाना दिन में कम से कम इसका सेवन एक बार करने से आपको जल्द लाभ होगा। तुलसी का सेवन से और कई अन्य फायदे होते हैं, जैसे कि पाचन क्रिया को भी मजबूत करता है। तुलसी की पत्तियों में vitamin A, vitamin D, iron, fibre होता है जो इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। इसके साथ ही पाचन की प्रक्रिया को भी मजबूत करता है और तो और ये ब्लड शुगर को भी कंट्रोल करता है। तुलसी की पत्तियों में ऐसे चीज़ें मौजूद होती हैं जो कोशिकाओं के कामकाज को और भी बेहतर बनाती हैं। इसके साथ ही ब्लड शुगर के लेवल को संतुलित करने का भी काम करती हैं। यह सर्दी जुकाम में भी कारगर है। बदलते मौसम में सर्दी जुकाम से ज़्यादातर लोग परेशान रहते हैं। अगर आप इससे बचना चाहते हैं तो रोज़ाना तुलसी की पत्तियां चबाएं। तुलसी की पत्तियां इम्यूनिटी बूस्टर होने की वजह से हानिकारक बैक्टीरिया से लड़ती है और तो और यह आपकी त्वचा में भी निखार लाता है। रोज़ाना सुबह तुलसी की पत्तियां खाने से त्वचा में भी निखार आता है। तुलसी की गुणकारी पत्तियां खून से विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालती है और खून को साफ करती है, जिससे स्किन पर ग्लो आता है।
तो दोस्तों, आपको हमारे वीडियो कैसे लगे? वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक करें, शेयर करें और यदि आपके मन में कोई प्रश्न है तो आप उसे कमेंट द्वारा ज़रूर पूछें। मैं जल्द ही रिप्लाई करने की कोशिश करूंगी। धन्यवाद।